यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ नमस्कार मैं आपके साथ अब शेक शानिल आप देख रहे हैं खबरे भी तक बड़ी खबर ये है कि बुलंच शेहर में दिवगई में एक घर में रखे संदिक्द पदार्त में बिसफोट हो गया है इस हद्से में दो बच्चों की जान चली गई है जबकि फोरेंसिक टीम पूरे मामले की जान चली गई है पूरा मामला आपको बता दे कि ये एक ऐसा पदार्त रखा गया था जो बिसफोट हो गया जिसमें दो बच्चों की मौत हो गई है जबकि पुलिस पूरे मामले की जान्च कर रही थी कि आखिर ये घर में अवैद असला और कार्तुस और लूटी के बाइक कहां से तो दर बड़े खबर एक और आ रही है जहां पर रंगदारी के बड़े आरोप लगें आपको बता दे कि बड़ी खबर ये है कि फरार बदमाशों की तलाश में पुलिस जुटी है और पुलिस पनी कोशिश कर रही है बदमाशों को पकड़ने के लिए बुलेंश थाना नरौला पुलिस और बदमाशों के बीच ये मुटबेड का पूरा मामला है जहां पर पुलिस दोनों बदमाशों को पकड़ने की पूरी कोशिश कर रही है मुटबेड में एक बदमाश को गोली लगने की भी खबर है जिसे गायल बता जा रहा है जबकि दोने बदमाश मौके से फरार हो गए है मौके सवैद असलाक आर्टूस लूटी की बाइक पुलिस ने बरामत की है बड़ी खबर यह है कि पुलिस और गायल बदमाश को अस्पतार में भरती कराए गया है मुटबेड के बीच बदमाशों को गोली लगी है जिसमें घायल बदमाशों को पुलिस में भरती करा गया बदमाश 20 हजार का इनामी अपराधी भी बताय जा रहा था पुलिस के हाँ ते बड़ी सफलता लगी है रंगदारी के आरोप में वांचे चल रहा था बदमाश इसी पुरी खबर पे त्रेलोग चेह पुरा मामला क्या है Kurz जी त्रेलोग चेंपूरा मामवला क्या है और क्या बदमाश को अब जी तरी लोग जी बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए तो रंगदारी के आरोप में जिस तरीके से पुलिस और मुटबेड हुई है अपराधियों के बीश में पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है और बदमाशों को पुलिस पकड़ने में काम में बदमाश को गोली लगने के बाद उसे अस्पताल में भरती कराएगे झाल